कैसे हो आप? ईश्वर की कृपा से आप सब अपने अपने स्थानों पर कुशल मंगल हो गए। मैं लता शर्मा अपने चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। आप देख सकते हैं मैंने जो है बाजू का एक यूनिक सा डिज़ाइन बनाया हुआ है, जिसकी लुक बहुत ही सुंदर है। आप देख सकते हैं इसमें यहाँ से भी, इसमें देखिए, इसमें जो है यहाँ से भी पाइपिंग लगाई हुई है और नीचे से भी, और बीच में बॉटम का कपड़ा लगाया हुआ है। यहाँ से ये इसके फ्रंट में यहाँ से खुला रहेगा और इतने इजी तरीके से बनाया हुआ है कि आप भी खुद जो है ट्राई करेंगे अपने सूट में तो कर सकते हैं। तो इसके लिए क्या किया हुआ मैंने, ये देखिए दो इंच का चौड़ाई में जो है ढाई इंच का, आपने जितनी चौड़ी यहाँ से पट्टी बनानी उतना मेज़रमेंट ले सकते हैं। मैंने जो है ढाई इंच चौड़ाई में लिया हुआ है और इससे ज़्यादा तीन इंच जो मैंने रेड कलर का लिया हुआ है। ये देखिए पूरा इसमें ढाई इंच है और ये तीन इंच एक्स्ट्रा है। तो हमने क्या करना, सबसे पहले तो हमने ये हमारी, ये देखिए ये हमारी सीधी साइड है और इसकी भी हमने सीधी साइड ही लेनी है और इसे इस तरह से यहाँ से इसके ऊपर से हमने इसमें सिलाई डाल देनी है। आप देख सकते हैं इसके ऊपर से हमने सिलाई डाल दी है और आप देख सकते हैं इसमें एक्स्ट्रा कपड़ा है। तो हम इसकी क्या करेंगे, ये जो एक्स्ट्रा कपड़ा है इसकी हमारे यहाँ ये देखिए इस तरह से दोनों बराबर हो जाएंगे यहाँ से, और जो एक्स्ट्रा कपड़ा है उसकी हम इस तरह से इसमें पाइपिंग निकाल देंगे। अब कैसे पाइपिंग निकालेंगे, इसमें बिल्कुल स्टिच करेंगे तो इसके ऊपर से हम अच्छे से एक सिलाई डाल लेंगे। इस तरह से आप देख सकते हैं इसमें कितनी सुंदर पाइपिंग निकल गई है। अब हमने सबसे पहले अब यहाँ से साइड से स्टिच नहीं करना है, क्या करना है, सबसे पहले हमने इसका मेज़रमेंट लेना है जो हमारे पास बाजू है और उसमें यहाँ से इसमें सिलाई डाल लेनी है। जितना हमारा मेज़रमेंट है उसके अकॉर्डिंग हमने इसमें अच्छे से मार्क लगाना है और इसके ऊपर से पहले सिलाई डाल लेनी है। हमने इसमें सिलाई डाल दी है पूरी फिटिंग की। अब हमने इसमें जो है यहाँ से मेज़रमेंट लेना है कि हमारा चौड़ाई में कितना इसका मेज़रमेंट है। तो यहाँ से आप देख सकते हैं पूरे चार इंच है। तो हमने अब इसमें जो है यहाँ पर भी जितना आठ इंच चौड़ाई में लेना है, इस तरह से आप देख सकते हैं इसमें एक डेढ़ इंच एक्स्ट्रा है। तो हमने सबसे पहले इसे हाफ में इस तरह से लेना है। आप चाहे तो इसमें इस तरह से यहाँ पर भी मिला सकते हैं अच्छे से। इस तरह से मिलाने के बाद जो है यहाँ पर हमने दोनों साइड से इस तरह से मार्क लगा देना है। ये हमारा एक्स्ट्रा है जिसमें हमने ये मार्क लगाया एक्स्ट्रा है। अब हमने क्या करना है, इसमें ये हमारी सीधी साइड है, कपड़े को बिल्कुल एक बराबर यहाँ से लचीला कपड़ा है बिल्कुल स्ट्रेट करना है और इसमें सबसे पहले एक फोल्ड मारना है इस तरह से, और फिर जहाँ पर हमने ये देखिए मार्क लगाया है वहीं से हमने इसमें ये देखिए इस तरह से मार्क के साथ से ही हमने इससे में इस तरह से इसमें ये पाइपिंग बन गई हमारी इस तरह से। इसके ऊपर से सिलाई डाल लेनी है। आप देख सकते हैं दोनों साइड से हमारे इसमें यहाँ से भी एक पाइपिंग रेड कलर की निकल गई है और यहाँ से भी। कपड़ा हमारा बढ़ना नहीं चाहिए, बिल्कुल स्ट्रेट रहना चाहिए। आप चाहे तो इसमें बुकरम भी ऐड कर सकते हैं, अगर आपके पास जैसा ये लचीला कपड़ा है वैसा है। और अब हमने क्या करना है, इसका जो मिड पॉइंट है वहाँ पर हमने इसमें कट लगा देना है। इस तरह से कट लगा दिया। अब हमने क्या करना है, कहाँ किस तरह से ये हमारी अंदर को सीधी साइड है, ये हमारी सीधी साइड है। तो आप चाहे तो पहले इसको सीधा भी कर सकते हैं इस तरह से। और यहाँ पर जहाँ पर हमने कट लगाया हुआ वहाँ से हमने सिलाई स्टार्ट करनी है। ये देखिए, ये हमने कट लगाया हुआ है। तो किस तरह से, ये देखिए इस तरह से ये भी सीधी साइड है और ये भी सीधी साइड है। जहाँ पर हमने कट लगाया वहाँ पर हमने इस तरह से इसे रखना है और इसके ऊपर से आराम से पूरे में सिलाई देनी है। बिल्कुल आराम से ये देखिए दोनों कपड़ों को बिल्कुल एक बराबर रह इकट्ठा रखना है और इसे नीचे वाले क्योंकि यहाँ पर आप देख सकते हैं आठ इंच बहुत कम ही इसमें मोहरी है, तो यहाँ पर बिल्कुल आराम से इसके ऊपर से सिलाई डालनी है। कपड़े को बिल्कुल आराम से इस तरह से खींच डालनी है। दोनों को एक बराबर जो है, कपड़ों को एक को भी खींचना नहीं है, दोनों को एक बराबर रखना है। और ये देखिए जहाँ पर ये देखिए बिल्कुल पूरा हमारा आ चुका है इसमें। और इसमें फिर इस तरह से पूरे में जो है राउंड में सिलाई डाल देनी है। और जब आप पलटी मारेंगे तो इस तरह से ये हमारा, ये देखिए इस तरह का डिज़ाइन बन चुका है। अब हमने इसके ऊपर से एक और सिलाई डालनी है, जिससे जो हमारी जो है बाजू का ये डिज़ाइन बहुत ही पक्का बनेगा, आराम से इसमें आसानी से फटेगा नहीं। तो सिलाई भी बिल्कुल आराम से ही देनी है इस तरह से। उसके बाद आप देखेंगे हमारे जो है बहुत ही सुंदर जो ये सबसे अलग इसकी लुक आई इस बाजू की, बहुत ही सुंदर डिज़ाइन जो है बाजू का बन चुका है। इस तरह से हम निकालेंगे तो ये देखिए हमारी बाजू किस तरह से प्रिपेयर हो गई है। तो इस तरह से आप देखेंगे बाजू का बहुत ही सुंदर डिज़ाइन बन गया है और फिटिंग भी बहुत अच्छी आई है इसकी। आप चाहे तो यहाँ से इसे बंद भी कर सकते हैं, यहाँ से गोलाई की शेप वाला भी डिज़ाइन बहुत सुंदर लगेगा। तो आप देख सकते हैं बिल्कुल सुंदर तरीके से जो है बाजू का ये डिज़ाइन बना हुआ है। आपको ये वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ इसे लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। Thank you for watching me.